नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का infotech farming leader चैनल पर। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी है तेरह जनवरी 2023, दिन हो चुका है शुक्रवार का समय हुआ है। किसान साथियों, अभी हाल फिलहाल आठ बज के बीस मिनट, वीडियो आपके पास आएगा साढ़े आठ बजे के बाद में। किसान साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी और मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी। दोनों मंडियों में आलू, प्याज, लहसुन का कितना आमदनी देखने को मिला है, वहीं किसान साथियों कल क्या रेट निकल कर आया था, तो इन दोनों विषय में बात करेंगे। और साथ ही साथ किसान साथियों, फाइनल भाव का जो वीडियो है वो आएगा दो बजे के बाद। वहीं किसान साथियों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात निकल कर आई है, वो ये है कल मंडियां बंद रहेगी। और दूसरी महत्वपूर्ण बात निकल कर आई है, प्याज का जो भाव है नौ सौ रुपये किलो, लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे। तो चलिए किसान साथियों, सबसे पहले हम शुरुआत में इसी मैटर को आ, समझाते हैं आपको। नौ सौ रुपये प्रति किलो, आप समझ सकते हैं नौ सौ रुपये प्रति किलो का मतलब क्या होता है, नब्बे हज़ार रुपये प्रति कुंटल। जो प्याज हमारा एक बीघे का नब्बे हज़ार नहीं दे पाया, मैंने चार बीघे का प्याज लगाया था, चार बीघे के प्याज की लागत थी मेरी एक लाख नब्बे हज़ार और आवक हुई मेरे पास पैंतालीस हज़ार रुपये की। अब आप समझ सकते हैं गणित कितना घाटा गया है। उस चार बीघे में डेढ़ लाख का मेरे को प्याज में घाटा गया है। वहीं किसान साथियों, अगर मैं उस चार बीघे में गेहूं करता तो ज़्यादा नहीं तो अस्सी से एक लाख के बीच का गेहूं होता है, यानी कि टोटल मिला के ढाई लाख का मेरे को घाटा गया है। वहीं ये हमारे भारत देश की बात है और मेरे गांव की और मेरी खुद की बात है। अब हम बात करते हैं, एक देश है फिलीपींस। फिलीपींस देश में प्याज का जो रेट है वो है नब्बे हज़ार रुपये प्रति कुंटल, और ये लिखित में है, मैं अपने मन से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ। नब्बे हज़ार रुपये प्रति कुंटल, नौ सौ प्रति किलो किलो का रेट है। और वहाँ पर प्याज कहीं से भी नहीं जा रहा है। वहाँ पर प्याज चोरी छुपे चोरी छुपे चाइना से भेजा जा रहा है। कैसे भेजा रहा भेजा जा रहा है? चोरी छुपे भेजा जा रहा है, जिसको हम आ, गलत तरीके से भेजने को, जिसमें वो जीएसटी वगैरह कुछ भी नहीं लगता, उस तरीके से इसको आ, भेजा जा रहा है। जैसे स्मगलिंग करके भेजा जा रहा है। कुल मिला के देखा, शुद्ध हिंदी कर देता हूँ आपको, स्मगलिंग करते हैं ना लोग बाग, उसी प्रकार से प्याज को <laughs> स्मगलिंग के माध्यम से भेजा जा रहा है। कहाँ पे? चाइना से फिलीपींस। तो किसान साथियों, हमारे यहाँ के अगर <laughs> व्यापारी अगर मान लो सोच ले और वहाँ अगर प्याज पहुँचा दे, जैसे भी करके पहुँचा दे, लेकिन अगर प्याज पहुँचा दे, मैं नहीं बोलूँगा कि गलत तरीके से, तो प्याज सौ रुपये किलो होने में देर नहीं लगेगी हमारे यहाँ भी। लेकिन भारत सरकार ऐसा कभी करेगी नहीं, क्योंकि उसे चुनाव जीतना है और हम उसे जीतने नहीं देंगे इस बार, ये पक्का हो गया है, इसमें कोई दो मत की बात नहीं। तो ये थी किसान साथियों दो बड़ी बातें, एक प्याज का जो भाव है नौ सौ रुपये प्रति किलो, नब्बे हज़ार प्रति कुंटल, और एक है छुट्टी कल।
अब हम चलते हैं हमारी गृह जिले की मंडी शाजापुर मंडी में कितनी आमदनी देखने को मिली और कल क्या रेट निकल कर आया था। कल किसान साथियों देसी प्याज शाजापुर मंडी में बारह सौ रुपये तक टच हुआ, इक्का दुक्का लाट। नया प्याज हमारा साढ़े सोलह सौ सत्रह सौ रुपये तक टच हुआ। हमारा जो लहसुन है वो बत्तीस सौ रुपये तक टच हुआ। वहीं हमारा किसान साथियों जो आलू है वो ज्योति आलू कल हमारा शाजापुर मंडी में बारह सौ तक एक लोड बिक गया था। पोखराज हमारा एक हज़ार बिका था और एल आर हमारा नौ सौ रुपये तक बिक चुका था। वहीं अगर बात करें आज की आवक की शाजापुर मंडी में, आज की आवक हमें देखने को मिली है लहसुन की आवक की मिनिमम तीन हज़ार तीन हज़ार कट्टे। वहीं हमारा जो देसी प्याज है उसकी आवक है तीन हज़ार कट्टे और नए प्याज की आवक है तीन हज़ार कट्टे। टोटल मिला के नौ हज़ार कट्टे और दो से तीन हज़ार कट्टे की हमारी आलू की आवक देखने को मिली। तो दस से बारह हज़ार कट्टे के लगभग लगभग पूरी मंडी में आवक है। शाजापुर मंडी लगभग अभी जस्ट आधे घंटे में स्टार्ट हो जाएगी बोली, और मैं इसका वीडियो दूंगा आपको दो बजे के बाद, क्योंकि मुझे यहाँ की पूरी जानकारी, मंडी की जानकारी निकालने के बाद डायरेक्ट एक जगह जाना है, आ, तो मैं आपको जानकारी दूंगा दो बजे के बाद। फाइनल भाव का वीडियो दो बजे के बाद आएगा। अब बात कर लेते हैं इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में कल साढ़े बारह सौ रुपये तक का देसी प्याज बिका। देसी प्याज हमारा साढ़े बारह सौ रुपये तक गया कल इंदौर की चौइत्रा मंडी में, और हमारा जो नया प्याज है वो सत्रह सौ रुपये तक टच हुआ। वहीं अगर बात करें किसान साथियों हम आलू की, तो ज्योति आलू कल एक लोट चौदह सौ रुपये गया। वहीं किसान साथियों हमारा जो एल आर है वो नौ सौ रुपये तक टच हुआ और पुखराज हमारा ग्यारह सौ रुपये तक टच हुआ। आलू में कहीं ना कहीं सौ दो सौ रुपये की हमें कल तेज़ी देखने को मिली किसान साथियों। बात करें लहसुन की, तो देसी लहसुन हमारी तीन हज़ार रुपये तक बिकी, जी टू हमारी पैंतीस सौ रुपये तक, और ऊटी जो लहसुन है हमारी, ऊटी हमारी पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार के बीच में बिकी, और रियावन सिल्वर जो है वो चार हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये के बीच में हमें कल देखने को मिली इंदौर की चौइत्रा मंडी में। किसान साथियों ये तो हो गई आवक की जानकारी और कल के भाव की जानकारी इंदौर की चौइत्रा मंडी, सॉरी कल के भाव की जानकारी। अब हम बात करेंगे आज की आवक की जानकारी इंदौर की चौइत्रा मंडी की। किसान साथियों आज की आवक की जानकारी अगर मैं दूं तो देसी प्याज की आवक है हमारी आठ से नौ हज़ार कट्टे। हमारा जो नया प्याज है उसकी आवक है तीस से पैंतीस हज़ार कट्टे, पचास हज़ार के अंदर अंदर दोनों मिला के। वहीं अगर मैं बात करूँ किसान साथियों आलू की आवक की, तो आलू की आवक है पंद्रह हज़ार से लगा के बीस हज़ार के बीच में, लहसुन की आवक है दस हज़ार के लगभग लगभग। इंदौर मंडी का भी किसान साथियों फाइनल भाव का जो वीडियो है वो दो बजे के बाद ही आपको देखने को मिलेगा। तो दो बजे से लगा के तीन चार बजे के बीच में ही वो वीडियो मैं आपके लिए अवेलेबल करवाऊंगा। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में मैंने बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे दी है, जैसे छुट्टी वाली जानकारी, वहीं साथ में हमारी जो फिलीपींस की जानकारी, जो महत्वपूर्ण जानकारी थी वो भी मैंने आपको अवेलेबल करवा दी है। तो किसान साथियों हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करें। चैनल में पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी किसान भाइयों का धन्यवाद। जय जवान जय किसान जय हिंद जय भारत वंदे मातरम। मिलते हैं शाम को तीन बजे के बाद में।